Hello friends, I hope you are doing great. यार सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है इस समय वो आ रही है General Knowledge section में। भाई IIFT, SNAP और XAT, इनके General Knowledge जो सेक्शन है भाई वो मेक और ब्रेक है। मेक और ब्रेक इसलिए है क्योंकि GK जो है ना, GK जो है उसमें आप स्कोर बहुत ज्यादा कर सकते हो अगर आपको आंसर आते हैं। तो आज जो है भाई बहुत ज्यादा डिटेल्ड वीडियो है ये। इस वीडियो को देखने के साथ साथ अपने नोट्स भी बना लेना। एक एक टॉपिक डिस्कस किया भाई, एक एक topic, economics of financial market, international organisation, brand, merger, acquisition, current affairs, awards, sports, कुछ भी ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो मैंने इस टॉपिक मतलब इस सेशन में छोड़ा हो। तो आपको बहुत ध्यान से वीडियो देखनी है और अगर आप ये वीडियो देख लोगे सही से और इसको सिर्फ इस, इतना ही पढ़ के चले जाओगे तो I can guarantee कि आपका कोई भी पेपर में आप GK बहुत इजीली से क्लियर कर पाओगे, चाहे वो SNAP हो, IIFT हो या फिर XAT हो। तो let's start. My name is Saurabh Kothari and we are going to start the general knowledge section for today. भाई उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ यार, बच्चे सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको सारी वीडियोस सबसे पहले मिलती रहे। Okay, so let's start with this pen drive course. भाई पेन ड्राइव कोर्स क्या है? भाई पेन ड्राइव कोर्स हमारा लॉन्च हो चुका है। इसमें हमारी 200 प्लस आवर्स की वीडियोस हैं। एक एक टॉपिक को बेसिक से लेकर एडवांस तक मैंने कवर किया है। इसमें English, general knowledge, logical reasoning, भाई सब कुछ है। भाई देखो सब कुछ है, quantitative aptitude, verbal ability, logical reasoning, data interpretation, general knowledge का एक एक टॉपिक का बेसिक से लेकर एडवांस। भाई CAT 2008 या MBA के जितना भी कोई कोर्स है, चाहे वो IIFT हो, XAT हो, CMAT हो, कोई भी पेपर हो, हर पेपर के लिए ये कोर्स 100% वैलिड है। और इसी में से भाई एक एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा जो भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको कोर्स बुक करना है तो double eight nine five eight nine three double seven zero five, भाई यहाँ आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, आपको कोरियर हो जाएगी। आप कहीं भी बैठे हो, ना नेट चाहिए ना कुछ चाहिए, you can directly plug and play. So let's start the session. भाई सबसे पहले मैं आपसे बात कर रहा हूँ किसी इकोनॉमिक्स की बात करूंगा। भाई इकोनॉमिक्स की जब मैं बात करूंगा तो इकोनॉमिक्स की जब मैं बात करता हूँ आपको दो चीज पता होनी चाहिए भाई। एक तो होता है आरबीआई। आरबीआई क्या है भाई? आरबीआई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो आरबीआई जो है वो कभी भी क्या है, बैंक के साथ डील करेगा, लेकिन आरबीआई कभी भी लोगों के साथ डील नहीं करेगा। ये बात समझ लो भाई। अब बैंक जो है वो बैंक पैसे कैसे अर्न करता है भाई? एक इंसान आया, उस इंसान ने कहा भाई मुझे लोन चाहिए, वो बैंक के पास जाएगा। लेकिन मान लो बैंक के पास पैसा नहीं है तो बैंक क्या करता है उस केस में? तो उस केस में बैंक क्या करता है भाई, आरबीआई से पैसा ले लेता है। तो भाई एक बात ध्यान रखना जो आपको याद रखनी है कि आरबीआई के फंक्शन क्या क्या है। भाई बचपन में हमने बहुत सारे फंक्शन पढ़े हैं, इश्यू ऑफ करेंसी, या फिर हमने पढ़ा है lender of last resort, banker to government. लेकिन आपको बहुत एक शॉर्टकट बताता हूँ, वो शॉर्टकट ये है कि आरबीआई का एक ही फंक्शन है, आरबीआई हर बैंक की क्या है, मम्मी है। तो भाई आपको जब भी पैसे की जरूरत होगी आप किसके पास जाते हो, मम्मी के पास जाते हो कि नहीं जाते? वैसे ही ये बैंक अपनी मम्मी के पास जाएगा, मम्मी से बोलेगा मम्मी मम्मी मुझे पैसे चाहिए, तो मम्मी कुछ सिक्योरिटी लेके इसे पैसा दे देगी। तो वो सिक्योरिटी लेके जब पैसा दे देगी तो उस रेट को क्या बोलूंगा भाई, उस रेट को बोलूंगा जिस रेट पे लोन देगी उसे बोलूंगा रेपो रेट। भाई मैं आपको समझाने के लिए आसान कर रहा हूं बिल्कुल टॉपिक को, एक एक चीज समझ लेना जो मैं बता रहा हूं उसे लिख लेना। और जो बैंक है, मान लो कभी बैंक के पास एक्स्ट्रा पैसा है, बैंक के पास एक्स्ट्रा पैसा रखा है, तो आरबीआई क्या करेगी, आरबीआई बैंक से पैसा ले लेगी और किसी और बैंक को दे देगी या फिर गवर्नमेंट को दे देगी, या हो सकता है कुछ और काम हो। तो जिस रेट पे बैंक आरबीआई को देगा उस रेट को क्या बोलूंगा भाई, उसको बोलूंगा मैं रिवर्स रेपो रेट।
अब एग्जामिनर्स का एक फेवरेट क्वेश्चन बनता है, वो फेवरेट क्वेश्चन ये है कि विच रेट इज हायर. भाई repo rate, reverse repo rate, both are equal और anyone can be higher. तो भाई मेरा आंसर क्या होगा, मेरा आंसर कैसे होगा? भाई आप एक खुद बात बताओ, आपके घर में किसकी ज्यादा चलती है, मम्मी की या आपकी? तो भाई जिसकी ज्यादा चलेगी वही तो रेट ज्यादा तय करेगा ना। बात को समझो ना, आरबीआई कह रहा है जब मैं ज्यादा पैसे लूंगी और कम पैसे दूंगी तभी तो मेरा प्रॉफिट होगा। तो कहने का मतलब यह है कि repo rate, repo rate will always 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 be higher than reverse repo rate, भाई हमेशा होगा ये, ठीक है। तो अभी करंट जो रेपो रेट है वो कितना चल रहा है भाई, सिक्स परसेंट चल रहा है। मैं देखो इसके बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूं कि रेपो रेट कैसे डिसाइड होता है, इससे फर्क क्या पड़ता है, कितना मनी सप्लाई पे इफेक्ट आता है, क्योंकि वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। हम जो है आज फैक्ट्स की बातें करेंगे, हमारे पास कंटेंट का ब्रेड्थ ज्यादा है आज, ठीक है, तो डेप्थ हम कम रखेंगे। तो करंट रेपो रेट है सिक्स परसेंट, रिवर्स रेपो रेट मैंने आपको बता दिया इससे कम होगा, वो कितना है फाइव पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। उसके बाद आपका आता है एसएलआर एंड सीआरआर। ये क्या होता है भाई देख लो, cash reserve ratio and statutory liquidity ratio. मान लो, मान लो एक बैंक के पास हंड्रेड रुपीज है, तो बैंक क्या करता है, बैंक को आरबीआई को इंस्ट्रक्शन देता है, पहला इंस्ट्रक्शन देता है भाई इन हंड्रेड में से चार रुपए तो तुम मेरे पास रखेगा, और जो बाकी तेरे पास नाइनटीन पॉइंट फाइव रुपीज है ये तो किसके पास रखेगा, ये तो अपने पास रखेगा हमेशा in the form of liquid asset. और तीसरा जो आपके पास पैसा बचा भाई, जितना भी पैसा बचा सेवेंटी टू पॉइंट फाइव या सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव, वो तो लोन दे सकता है, लोन या एडवांसेस। तो भाई जो पैसा, जो पैसा एक बैंक आरबीआई के पास रखता है उस रेट को मैं क्या बोलता हूं भाई, उसे बोलता हूं सीआरआर, कैश रिजर्व रेशो। और जो पैसा बैंक अपने पास रखता है in the form of securities या लिक्विड एसेट, उसे क्या बोलता हूं, उसे बोलता हूं एसएलआर। तो करंट एसएलआर कितना चल रहा है भाई, करंट एसएलआर चल रहा है नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। करंट सीआरआर कितना चल रहा है, करंट सीआरआर चल रहा है भाई फोर परसेंट। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। उसके साथ साथ भाई आरबीआई के बारे में आपको और क्या क्या इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए। भाई आरबीआई बना कब था, आरबीआई बना कब था, आरबीआई नेशनलाइज कब हुआ था, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, आपको देखनी है। आरबीआई का गवर्नर कौन है, आरबीआई का भाई करंट गवर्नर कौन है, करंट गवर्नर है उर्जित पटेल। आपको पता ही होगा भाई नोट पे जिसके सिग्नेचर होते हैं वो कौन होता है, वो गवर्नर होता है। तो वो कौन है भाई, वो है उर्जित पटेल। उसके बाद भाई जो आरबीआई पॉलिसी बनाती है उस पॉलिसी को क्या बोलता हूं भाई, मैंने कहा रेपो रेट डिसाइड हो रहा है, रिवर्स रेपो रेट डिसाइड हो रहा है, स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी डिसाइड हो रहा है, तो इस रेट को मैं क्या बोलता हूँ, इस पॉलिसी को क्या बोलता हूँ, इसको बोलता हूँ मॉनेटरी पॉलिसी। तो भाई हमारी कंट्री में, हमारी कंट्री में दो तरह की जो है पॉलिसी होती है, एक होती है मॉनेटरी पॉलिसी, एक होती है फिस्कल पॉलिसी। तो एम से मम्मी, एम से मॉनेटरी, एम से मनी, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो कौन बनाता है, वो बनाता है मम्मी, मम्मी मतलब आरबीआई। और जो फिस्कल पॉलिसी है वो कौन बनाता है भाई, फिस्कल पॉलिसी जो होती है वो रिलेटेड होती है किससे, रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर से। तो भाई आपको पता होगा, आपको पता होगा, क्या पता होगा कि भाई हमारी कंट्री का हर साल एक बजट आता है। बजट का मतलब क्या होता है, budget is the anticipated statement of expected revenue and expenditure. भाई जो पैसा सरकार अगले एक साल में हमारे देश के डेवलपमेंट में खर्च करेगी उस पैसे को मैं क्या बोलूंगा, उस जो पूरा अकाउंट बनाऊंगा उसे क्या बोलूंगा, उसे बोलूंगा बजट। तो भाई जो बजट है वो किसका पार्ट है, वो फिस्कल पॉलिसी का पार्ट है। अब भाई जब बजट कर रहे हैं तो आपको दो तीन इंपॉर्टेंट चीजें और पता होनी चाहिए। भाई लास्ट ईयर से क्या हुआ है, जो आपका रेलवे बजट है, भाई रेलवे बजट हमारा भाई अलग से आता था, पहले रेलवे बजट आता था, उसके नेक्स्ट डे आता था नॉर्मल बजट जो होता है। लेकिन जो अब चेंजेस आए हैं वो चेंजेस ये आए हैं कि जो रेलवे बजट है उसे मर्ज कर दिया गया किसमें, जो नॉर्मल बजट है। भाई मर्ज क्यों कर दिया गया? मर्ज अगर आपको पता करना है तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि भाई पहले अलग क्यों हुआ था, भाई अलग क्यों हुआ था ये। भाई पहले क्या होता था, पहले हमारे बजट में सबसे ज्यादा पैसा रेलवे को एलोकेट होता था, तो इसीलिए रेलवे बजट को हम अलग रखते थे और बाकी जो बजट होता था भाई एक्सपेंडिचर जो होता था एजुकेशन पे या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर पे, हेल्थ केयर पे, वो एक ही बजट में आता था। लेकिन यार ओवर द टाइम क्या हुआ, ओवर द टाइम हमारे डिफेंस हो गया, एजुकेशन हो गया, हेल्थ केयर सेक्टर हो गया, इन सब में हमारा पैसा ज्यादा लगने लगा। तो हमने क्या करा, रेलवे बजट को कहा कि भाई अब इसे अलग से रखने की जरूरत नहीं है, हमने इसको मर्ज कर दिया हमारे बजट में। तो अब जो है, अब एक ही बजट आता है, उसी में रेलवे भी एक पार्ट बन गया, जैसे एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, बाकी सब है। ठीक है दोस्तों, अब मैं अगर आपसे बात करूं आरबीआई की, तो आरबीआई से रिलेटेड हमने क्या क्या चीजें बताई भाई। आरबीआई से रिलेटेड आपको कुछ और चीजें पता होनी चाहिए, जैसे आरबीआई एस्टेब्लिश कब हुआ था भाई। आरबीआई एस्टेब्लिश हुआ था आपका 1935 में। उसके बाद ये आरबीआई नेशनलाइज कब हुआ था भाई। नेशनलाइज मतलब जो ये मॉनेटरी पॉलिसी बनाने का इसे राइट मिल गया था, वो मिल गया था 1949 से भाई, नेशनलाइज हो गया था। इसके साथ भाई करंट गवर्नर अगर रघुराम राजन है वो है ट्वेंटी फोर्थ गवर्नर। तो इससे पहले कौन से गवर्नर थे, इससे पहले गवर्नर थे आपके ट्वेंटी थर्ड गवर्नर। उनका नाम क्या था भाई, उनका नाम था रघुराम राजन। आपने सुना होगा रघुराम राजन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बिल्कुल आपको याद रखना है। इनकी एक लेटेस्ट बुक आई है, काफी ज्यादा पॉपुलर है, बुक्स एंड ऑथर्स में काफी ज्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है। बुक का नाम है I do what I do. ठीक है दोस्तों, तो ये बुक है। इसके पहले इन्होंने एक अच्छी बुक और लिखी थी, वो थी फॉल्ट लाइंस। तो ये काफी इंपॉर्टेंट बुक्स है, आपको याद रहना चाहिए। ठीक है, आरबीआई का फर्स्ट गवर्नर कौन था भाई? आरबीआई का फर्स्ट गवर्नर था सर ऑसबॉर्न स्मिथ। तो ये मैंने आपको इकोनॉमिक्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता दिए हैं, इसको पेन डाउन कर लो, इनमें से क्वेश्चन आने ही आने हैं। नेक्स्ट देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्या इंपॉर्टेंट चीज है भाई। इस साल अभी आपने देखा हो नोबेल प्राइज अनाउंस हुए हैं। नोबेल प्राइज जो मिलते हैं वो किसके नाम पे मिलते हैं भाई? एल्फ्रेड बी नोबेल, इन्होंने स्टार्ट किया था, इन्हीं के सरनेम पे नोबेल प्राइज मिलते हैं। 1901 से स्टार्ट हुए थे। और एल्फ्रेड बी नोबेल कौन थे? इन्होंने डायनामाइट बनाया था। जो नोबेल प्राइज मिलता है वो छह फील्ड में मिलता है, physics, chemistry, medicine, economics, literature and peace. तो इस बार जो मेजर मेजर देखो, आप पेपर का पैटर्न देखोगे तो पेपर में ज्यादातर इकोनॉमिक्स, लिटरेचर और पीस का क्वेश्चन ज्यादा पूछा जाता है। बट, बट भाई क्योंकि इस बार मेडिसिन, फिजिक्स और केमिस्ट्री में तीन तीन लोगों को मिला है, तो एग्जामिनर ना आपके साथ गेम खेलेगा। एग्जामिनर पूछेगा which of the following person did not receive physics Nobel prize. भाई आप नॉट वाला तभी तो बता सकते हो जब आपको है वाले तीनों पता हो। ठीक है दोस्तों, तो इकोनॉमिक्स का जो नोबेल प्राइज विनर था वो काफी पॉपुलर था, रिचर्ड थेलर को मिला है। उसके बाद लिटरेचर का भी काफी इंपॉर्टेंट है ये। और पीस में जो मिला वो I can को मिला है, international campaign to abolish nuclear weapons. और इन्हें किस रीजन से मिला है भाई?
Contribution to behaviour economics, Richard Thaler ने एक इकोनॉमिक्स की नई ब्रांच को इन्वेंट किया था। इन्होंने उसमें काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन किया था कि इंसान का जो बिहेवियर है वो बिहेवियर डिमांड एंड सप्लाई को डिसाइड करता है। काफी डिटेल्ड आप पढ़ोगे तो बहुत इंटरेस्टिंग आएगा, आपको नया पर्सपेक्टिव मिलेगा इकोनॉमिक्स का, ठीक है। लिटरेचर का जो मिला है वो इसलिए मिला है, एंड जो पीस का मिला है वो आप नाम से ही पता चल गया कि भाई पीस एस्टेब्लिश करने के लिए इनको मिला होगा। एंड एबॉलिश न्यूक्लियर वेपन्स को इन्होंने बोला कि भाई काफी सारी कंट्रीज में इन्होंने कहा कि ये कंट्रीज एबॉलिश करेंगी न्यूक्लियर वेपन को यूज करना, तो इसकी इस अचीवमेंट के लिए इनको नोबेल प्राइज मिला है। बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन का आप ये नाम याद कर लेना, इसको रीड कर लेना, रीजन देख लेना क्यों मिला है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद नोबेल प्राइज के अलावा जो इंपॉर्टेंट अवार्ड्स है वो कौन से भाई, ऑस्कर अवार्ड्स। भाई मैंने देखा है बच्चे ना कंफ्यूजन हो जाते हैं, बच्चों को कंफ्यूजन क्या होता है, बच्चे कहते हैं कि भाई ऑस्कर जो अवार्ड्स हैं, ऑस्कर अवार्ड का दूसरा जो नाम है वो बच्चों को पता ही नहीं है, वो कहते हैं एकेडमी अवार्ड्स। भाई एकेडमी अवार्ड का क्वेश्चन ये भी पूछ लेना कि इस बार एकेडमी अवार्ड किसे मिला, तो इसका मतलब ऑस्कर की बात कर रहा है वो, ठीक है। इस बार जो ऑस्कर अवार्ड थे वो एट्टी नाइन्थ ऑस्कर अवार्ड थे। भाई बेस्ट मूवी किसे मिला है, बेस्ट मूवी मिला था मूनलाइट को। लेकिन क्वेश्चन इस बार ये भी आ सकता है सबसे ज्यादा अवार्ड किसे मिले थे, तो सबसे ज्यादा अवार्ड मिले थे भाई लाला लैंड को। लाला लैंड को सबसे ज्यादा अवार्ड मिले थे, लेकिन बेस्ट मूवी नहीं मिला था। अच्छा, बेस्ट एक्टर किसे मिला था, बेस्ट एक्टर मिला था इस मूवी का मैनचेस्टर बाय the सी कैसी एफ्लेक को। बेस्ट एक्ट्रेस मिला था लाला लैंड एमा स्टोन को, और best director again La La Land Damien को। तो ये इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा, आप रीड कर लो इसे, इसको पेन डाउन कर लो, पेपर में कंफर्म एक क्वेश्चन तो आना ही आना है। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं ऑस्कर के बाद जो है वो है आपके नेशनल अवार्ड। भाई देखो इंडिया में भी अगर आप देखोगे दो तरह के अवार्ड मिलते हैं, एक नेशनल अवार्ड होते हैं, एक फिल्म फेयर अवार्ड होते हैं। इसके अलावा जितने भी अवार्ड है भाई आपने देखा होगा चैनल पे आते हैं Stardust award, Zee TV awards, Star Plus awards, Colors awards, ये सब बेकार है, इनमें से पेपर नहीं पूछता। मेजर मेजर वो नेशनल वाले दो पूछते हैं, एक तो नेशनल फिल्म फेयर अवार्ड और एक सॉरी एक नेशनल फिल्म अवार्ड और एक फिल्म फेयर अवार्ड। तो दोनों एक बार याद रखना अलग अलग है। दादा साहेब फाल्के अवार्ड, दादा साहेब फाल्के अवार्ड उसको मिलता है जिसने फिल्म इंडस्ट्री में काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन किया होता है। तो इस बार जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिला है वो मिला है विश्वनाथ को, तो काफी इंपॉर्टेंट है, आप नाम याद रखना। बेस्ट एक्टर जो मिला है इस बार नेशनल अवार्ड वो अक्षय कुमार को मिला है रुस्तम मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस जो है वो मिला है सुराधी सीएम को, ये बॉलीवुड के एक्ट्रेस नहीं है। और बेस्ट फिल्म जो मिला है वो मराठी मूवी है कसाब, उसको मिला है। अगर मैं नेशनल फिल्म अवार्ड्स को कंपेयर करूं फिल्म फेयर अवार्ड से, तो फिल्म फेयर अवार्ड अगर आप देखोगे तो बेस्ट एक्टर मिला आमिर खान को दंगल के लिए। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है शत्रुघ्न सिन्हा को। बेस्ट एक्ट्रेस जो मिला है वो मिला है आलिया भट्ट को उड़ता पंजाब के लिए। Best movie as expected Dangal को मिला है। और बेस्ट डायरेक्टर जो है नितेश तिवारी को मिला अगेन दंगल के लिए। और म्यूजिक डायरेक्टर मिला है प्रीतम को ए दिल मुश्किल मूवी के लिए। भाई एक बात ध्यान रखना, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्वेश्चन को ध्यान से रीड करना है कि वो फिल्म फेयर अवार्ड पूछ रहा है या फिर नेशनल अवार्ड पूछ रहा है। तो जो नेशनल अवार्ड थे वो सिक्सटी फोर्थ थे, और जो फिल्म फेयर अवार्ड है वो कौन से है, वो सिक्सटी सेकंड है। Let's move to the next topic. Next topic है आपका टेनिस अवार्ड। भाई एक बात ध्यान रखना, अगर मैं स्पोर्ट्स की बात कर रहा हूं तो स्पोर्ट्स का अगर मैं एग्जाम में पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो एग्जामिनर्स का फेवरेट है। क्या फेवरेट है भाई? टेनिस फेवरेट है। टेनिस फेवरेट है। टेनिस में आपको पता होना चाहिए चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon और यूएस ओपन। ये मेजर मेजर टूर्नामेंट होते हैं। इसके बाद बहुत सारे कप होते हैं, लेकिन वो कप इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है मेन और वुमेन में, ठीक है। तो जो आप देखोगे इस बार जो टेनिस में जिन्होंने रूल किया है फिर से भाई, फिर से दो लेजेंड्स आए हैं, रॉजर फेडरर और राफेल नडाल। इन दोनों ने फिर से आगे अपनी एक पहचान बनाई है। काफी लोग कह रहे थे इनका करियर खत्म हो गया, बट इन दोनों ने प्रूव किया कि we won't accept defeat until we compete. यही चीज आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखनी है भाई, हम लोग क्विट नहीं करेंगे। इन दोनों ने क्विट नहीं करा, रॉजर फेडरर और राफेल नडाल ने, इसीलिए इस साल इनके पास दो दो मेजर अवार्ड्स हैं भाई। जब लोग कह रहे थे एंडी मरे, जोकोविच, इन लोगों का रूल है, उस टाइम भी आके इन्होंने मतलब ये अपने एंडिंग पॉइंट पे भी करियर के इन्होंने प्रूव कर दिया कि वी आर द बेस्ट. यही एटीट्यूड हमें रखना है। तो सिमिलरली अगर मैं देखूं तो ऑस्ट्रेलियन ओपन और विंबलडन जो है वो इस बार रॉजर फेडरर ने जीता है, फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन जो है वो राफेल नडाल ने पूछा। एग्जामिनर बहुत बार पूछता है कि दु-, मतलब दुनिया में सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम किसकी है, तो आपको ध्यान रखना है भाई रॉजर फेडरर, राफेल नडाल के नहीं है, आंसर है इसका स्टेफी ग्राफ, ठीक है। अच्छा, अब वुमेन में देखता हूं तो वुमेन में ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है वो सेरेना विलियम्स, जेलेनो एस्पिनो आपका French Open, Wimbledon and this US Open. तो सेरेना विलियम्स भी काफी पुरानी प्लेयर है, काफी टाइम से इनका वर्चस्व रहा है टेनिस की दुनिया में। अगर मैं मूव करूं नेक्स्ट टॉपिक पे तो भाई नेक्स्ट टॉपिक है ब्यूटी अवार्ड। ब्यूटी अवार्ड में हमारा इंडिया ने काफी ज्यादा प्राउड किया है इस बार। तो मिस इंडिया अगर पूछूं तो मनुषी चिल्लर है मिस इंडिया। और अभी भाई परसों ही न्यूज आई है, परसों ही मिस वर्ल्ड हुआ है। जो मिस इंडिया में जीतता है वो मिस वर्ल्ड में जाता है, और जो मिस वर्ल्ड थी वो भी इस बार इंडियन बनी है आफ्टर 17 ईयर्स। भाई इससे पहले 2000 में प्रियंका चोपड़ा मिस वर्ल्ड बनी थी, इसके बाद इंडिया से कोई भी मिस वर्ल्ड नहीं बना है। उसके बाद 17 ईयर्स के बाद भाई इतने टाइम बाद मनुषी चिल्लर ने इंडिया का नाम रोशन किया है। और 2016 में अगर मैं देखूं तो प्यूर्टो रिको की ये थी स्टेफन डे वेले, ये मिस वर्ल्ड बनी थी। और मिस यूनिवर्स की बात करूं तो मिस यूनिवर्स जो मिला था वो मिला था एरिस फ्रांस को। और 2017 का जो मिस यूनिवर्स कंपटीशन हो रहा है वो 26 नवंबर को होना है। मतलब भाई CAT वाले दिन हमें पता चलेगा मिस यूनिवर्स कौन बनी है, तो आप अपडेटेड रहना। इसके बाद अगर मैं अवार्ड्स की बात करूं, मेजर अवार्ड बिजनेस अवार्ड्स है भाई, ईटी मतलब आपका इकोनॉमिक टाइम्स, इकोनॉमिक टाइम्स के काफी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स रहते हैं। अच्छा, आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं, इकोनॉमिक टाइम्स हो गया, टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया, इन सब की जो पेरेंट कंपनी है वो सेम है, बेनेटन एंड कॉलेमन। तो ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए भाई, अवेयर रहना है आपको, General Knowledge इंप्रूव करने के लिए आपको अवेयर रहना है। आप अवेयर रहोगे तो काफी ज्यादा आपकी नॉलेज बढ़ती जाएगी, ठीक है दोस्तों। अच्छा, इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं तो अगर मैं देखूं business leader of the award तो वो मिला एन चंद्रशेखरन को, टीसीएस के सीईओ हैं ये भाई। अगर आपको पता हो टीसीएस में लास्ट ईयर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो रही थी, कभी कोई बन रहा था, कभी किसी को हटा दिया गया था, तो फाइनली जो नए लेटेस्ट सीईओ हैं वो कौन है भाई, एन चंद्रशेखरन है, ठीक है। अगर टीसीएस की बात कर रहा हूं, टीसीएस इस की जो पेरेंट कंपनी है वो कौन है भाई, वो टाटा है।
ठीक है भाई, टाटा से भी अगर आपको पता हो कि जो साइरस मिस्त्री इसके सीईओ थे, चीफ थे, उनको भी सैक कर दिया गया, उनको हटा दिया गया है। और नया सीईओ कौन है भाई? नया सीईओ एन चंद्रशेखर। तो company of the year Kotak bank, emerging company of the year InterGlobe Aviation, global Indian of the year है सुंदर पिचाई। सुंदर पिचाई आपको पता ही होगा गूगल के सीईओ है भाई। इंडिया के नेशनल, अगर मैं इंटरनेशनल लेवल पर बात करूं तो कुछ सीईओज है जो आपको पता होना चाहिए, जैसे सुंदर पिचाई जो है वो है गूगल के सीईओ, ऐसे ही सत्या नडेला जो है वो है माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ। ऐसे ही मैं अगर बात करूं काफी सारी कंपनीज हम आगे बात करेंगे, मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा आपके साथ। स्टार्टअप ऑफ द ईयर मिला है फ्रेश डेस्क को। This is a very interesting startup, अगर आप देखोगे फाइनेंस से रिलेटेड है, एक तरह का मैनेजमेंट सिस्टम है, और गिरीश मुथुमुट्टम इसके फाउंडर है। Business reformer of the year Nitin Gadkari को मिला है। एंड उसके बाद अगर ET entrepreneur of the year देखोगे, काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है पेपर में, वो है विजय शेखर शर्मा। भाई विजय शेखर शर्मा कौन है? लास्ट ईयर अगर आपको पता हो डीमोनेटाइजेशन से अगर किसी कंपनी ने बहुत ज्यादा बेनिफिट उठाया है, वो उठाया है पेटीएम ने, तो पेटीएम का फाउंडर एंड सीईओ है। और अगर आपसे पूछा जाएगा पेपर में, भाई बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है ये क्वेश्चन आने की कि पेटीएम की पेरेंट कंपनी कौन है, तो पेटीएम की पेरेंट कंपनी है 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड। तो काफी इंपॉर्टेंट है भाई, काफी इंपॉर्टेंट है। And life time achievement award जो इस बार ईटी ने दिया वो दिया चंदा कोचर को, आईसीआईसीआई बैंक की ये सीईओ है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आप फोर्ब्स इंडिया के अवार्ड्स देखते हैं। भाई फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड भी काफी इंपॉर्टेंट है। एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर जो मिला है वो मिला है विनेता गुप्ता एंड नीलेश गुप्ता, लुपिन के ये लोग हैं। इसके बाद बेस्ट प्राइवेट सेक्टर में जो मिला है वो एशियन पेंट्स के सीईओ को मिला, और पब्लिक सेक्टर में जो मिला है वो कोल इंडिया के सीईओ को मिला। अगर मैं कोल इंडिया की बात करूं तो भाई आपको पता होना चाहिए कि हमारी जो पब्लिक सेक्टर की कंपनीज हैं उसमें कुछ कंपनीज होती हैं जो नवरत्ना होती है, कुछ महारत्ना होती है, कुछ मिनी रत्ना होती है। तो आपको पता होना चाहिए भाई हमारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग तीन पार्ट में डिवाइडेड है, महारत्ना, मिनी नवरत्ना एंड मिनी रत्ना। तो क्वेश्चन जो आता है वो मेजरली जो है वो महारत्ना से आता है या नवरत्ना से आता है। तो हमारे देश में सात महारत्ना कंपनीज हैं और सेवनटीन नवरत्ना कंपनीज हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन बहुत बार ये आता है which of the following is not a Maharatna company. अब आप नॉट वाला तभी कर सकते हो जब है वाले आते हो। आगे मैंने डिटेल में इसके बारे में बात की है, वो हम डिस्कस करेंगे। एमएनसी में अगर मैं देखूं बेस्ट सीईओ किसे मिला है तो वो मिला है मारुति सुजुकी के सीईओ को। उसके बाद इसमें अगर हम देखें कि लाइफ टाइम अचीवमेंट किसे मिला है तो सिप्ला, सिप्ला आपको पता होगा एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, उसके सीईओ को मिला है यूसुफ हामिद को। ठीक है, इसके बाद अगर हम नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट टॉपिक जो है वो यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर। भाई अगर आपको पता हो तो मोदी गवर्नमेंट के अंदर बहुत बार आपका जो यूनियन है, जो वहाँ के गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज है, बहुत बार चेंज हुए हैं। तो आपको देख रहा है भाई होम मिनिस्टर जो लेटेस्ट है वो राजनाथ सिंह जी है। एमईए मतलब मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर वो सुषमा स्वराज है। फाइनेंस मिनिस्टर भी बोला जाता है, सॉरी फॉरेन मिनिस्टर भी बोला जाता है। फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो अरुण जेटली है। डिफेंस मिनिस्टर काफी इंपॉर्टेंट है, एक फीमेल को अपॉइंट किया गया है निर्मला सीतारमन को। This is the first Indian जो डिफेंस मिनिस्टर बनी है आफ्टर इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने इंडिपेंडेंट डिफेंस मिनिस्टर नहीं होल्ड किया था, बट वो फर्स्ट डिफेंस मिनिस्टर थी। बट अदरवाइज देखो कि इंडिपेंडेंट अगर किसी ने पोर्टफोलियो होल्ड किया है तो उसमें Nirmala Sitharaman is the first women in India. Railways में पीयूष गोयल है, पीयूष गोयल की जगह पहले सुरेश प्रभु थे, बट अब पीयूष गोयल को यहाँ पे लाया गया है और सुरेश प्रभु को जो है वो क्या बना दिया गया, वो कॉमर्स मिनिस्टर बना दिया गया। और लॉ एंड आईटी मिनिस्टर भी इंपॉर्टेंट है, Ravishankar Prasad, women and child development Maneka, Maneka Gandhi, Maneka Gandhi, and HRD minister human resource development देखोगे काफी इंपॉर्टेंट है। एचआरडी मिनिस्ट्री वही है जो कॉलेजेस वगैरह के साथ डील करती हैं, जो सारी बुक्स वगैरह कभी आप देखते हो कि ये देखती हैं। तो इसके बाद, इसके बाद जो है वो आपका जो है वो है प्रकाश जावड़ेकर। और बाकी आप देख लो रोड मिनिस्टर जो है नितिन गडकरी हैं, रूरल एंड अर्बन डेवलपमेंट है नरेंद्र सिंह तोमर। तो ये कैबिनेट आपको पता होना चाहिए, लेटेस्ट कैबिनेट है ये। उसके बाद अगर हम आगे बढ़े तो काफी इंपॉर्टेंट एक बॉडीज आ जाती है हमारे ही कंट्री में। अगर आप देखोगे तो कुछ रेगुलेटरी बॉडीज है। रेगुलेटरी बॉडीज बोले तो भाई रेगुलेटरी बॉडीज मतलब जैसे बैंक्स को रेगुलेट कौन करता है, वो करता है आरबीआई। तो आरबीआई की बात मैं कर चुका हूँ। ऐसे ही मैं अगर बोलूँ सिक्योरिटीज मार्केट जहाँ पे शेयर्स की ट्रेडिंग होती है, ठीक है, उसको कौन रेगुलेट करता है, वो करता है सेबी। सेबी बोले तो securities exchange board of India 1988 में बना था, 1992 में नेशनलाइज हुआ था। इसके जो चेयरमैन है वो है अजय त्यागी, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट नाम है ये अजय त्यागी, ठीक है। उसके क्योंकि ये लेटेस्ट बने अभी अभी चेंज हुआ है थोड़े टाइम पहले ही। उसके बाद इस बार जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये हुई है कि फॉरवर्ड मार्केट कमीशन एक अलग बॉडी होती थी एफएमसी, वो मर्ज हो गई है सेबी के साथ ही। उसके बाद कभी आपने टीवी में ऐड देखा हो तो टीवी में ऐड आता है इरडा का कि भाई इंश्योरेंस पॉलिसी जो है वो इरडा से वेरीफाइड है। Insurance regulatory development authority of India regulate करती है किसको, इंडस्ट्री को, कौन सी इंडस्ट्री को, इंश्योरेंस इंडस्ट्री को। और इसके जो चेयरमैन है वो कौन है, वो है टी एस विजयन। ऐसे ही ट्राई है, ट्राई काफी इंपॉर्टेंट है, telecom regulatory authority of India. अगर आपने देखा हो जब जियो का लॉन्च हुआ था तो एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, बार बार ट्राई में जा रहे थे कि भाई जियो जो है वो इतने ज्यादा प्राइसेस कम कर रहा है, हम लोग कॉम्पीट नहीं कर पा रहे, ये नहीं कर पा रहे। तो ट्राई का जो काम है वो काम क्या है, वो ऑर्गेनाइज करता है, किसे ऑर्गेनाइज करता है भाई, रेगुलेट करता है टेलीकॉम सेक्टर को। तो वो कौन है चेयरमैन उसका, आर एस शर्मा। फिर है P R R D A pension fund regulatory development authority, इसका जो चेयरमैन है अभी कोई नहीं है, आप देख लेना इसे। एंड जो इसका एस्टेब्लिश आप देखना लेटेस्ट इसका चेयरमैन कौन है, काफी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो ये रेगुलेट करता है पेंशन फंड को। उसके बाद सीबीएफसी, आपको काफी बार सुना होगा सेंसर बोर्ड। भाई जब मूवी आई थी आपकी उड़ता पंजाब, तो सेंसर बोर्ड ने काफी सारे उसमें कट्स लगाए थे, फिर सुप्रीम कोर्ट में केस गया था, फिर उन्होंने मूवी वैसे ही रिलीज कर दी सिर्फ एक या दो कट के साथ। तो भाई सीबीएफसी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सेंसर बोर्ड का भी नया चेयरमैन बना है प्रसून जोशी, तो काफी इंपॉर्टेंट नाम है। इससे पहले जो थे वो थे पहलाज निहलानी, उन्हें हटा दिया गया है और प्रसून जोशी को बना दिया गया है। पहलाज निहलानी से पहले थी लीला सैमसन, उनको भी हटा दिया गया था। तो काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी में रहता है सेंसर बोर्ड, तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आपसे फिक्की की बात करूंगा, federation of Indian chamber and commerce industry. फिर सीआईए होता है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, ये सब बिजनेस के लिए बनी हुई है। एसोकैम है, वो भी बिजनेस के लिए बनी हुई है कि बिजनेस को डेवलप करना है। फिर नैसकॉम जो है वो नैसकॉम पर्टिकुलरली आईटी सेक्टर के लिए बनी हुई है, एस्टेब्लिश इन 1988। तो इनके प्रेसिडेंट आपको देखने हैं पंकज पटेल, शोभना कामिनी, संदीप जगोजिया, रमन रॉय। उसके बाद AICTE, All Indian education for technical. तो ये अगर आपने देखा हो H R D ministry A I C T E के थ्रू आपने देखा होगा बुक्स के पीछे भी लिखा होता है ए आई सी टी ई, तो वो H R D ministry issue करती है। और ये जो है इसका प्रेसिडेंट कौन है, अनिल शर्मा। और यूजीसी जो है वो हायर एजुकेशन के लिए होता है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो जैसे पीएचडी वगैरह कर रहे हो, तो इसके जो चेयरमैन है वो है प्रोफेसर वेद प्रकाश। और फिर है DCGA, director general of civil aviation, तो मतलब इनका जो काम होता है वो सिविल एविएशन को मेंटेन करते हैं, उसको रेगुलेट करते हैं। इसके जो डायरेक्टर जनरल है वो है बी एस भुल्लर। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं इंटरनेशनल, भाई सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फेवरेट है एग्जामिनर्स का, SNAP हो चाहे वो IIFT हो चाहे वो XAT हो, वो बहुत ज्यादा बात करेगा यूएन की, यूनाइटेड नेशंस की, उसके बॉडीज की, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यूएन डे जो होता है वो आपका ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को होता है, क्योंकि इस दिन यूएन बना था। भाई यूएन बना क्यों था यूनाइटेड नेशन, आपको पता होना चाहिए भाई। यूएन जो है, यूएन जो है इससे पहले मतलब यूएन का नाम यूएन क्यों बना था भाई, जब नाइनटीन हमारी, अ, फोर्टी थ्री, फोर्टी टू में हमारी सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुई थी, तो हमें पता चला कि यार दुनिया में वॉर करके कोई फायदा नहीं है, इससे ह्यूमैनिटी का लॉस ही है, इससे कोई डेवलप नहीं करेगा, कोई इससे ग्रो नहीं करेगा। तो एक कमेटी बनी थी, उस, अ, ग्रुप ने क्या कहा था, उस ग्रुप ने ये बोला था कि हम लोगों का काम है कि हम दुनिया में पीस को एस्टेब्लिश करेंगे, हम पीस लाएंगे। तो पहले यूएन का अगर मैं बोलूँ कि यूएन से पहले ऐसी कौन सी बॉडी थी, उस बॉडी का नाम था League of Nations. League of Nations का नाम था। तो लीग ऑफ नेशंस का काम क्या था, लीग ऑफ नेशंस का काम ये था कि वो यूएन को रेगुलेट करती थी कि यूएन में कोई, सॉरी यूएन को रेगुलेट कह रहा हूं, मतलब वो दुनिया में ये एस्टेब्लिश करते कि पीस रहे, ठीक है। तो लीग ऑफ नेशंस हटके यूएन बना था बाद में, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद। तो 1945 में बने थे। तीन इंपॉर्टेंट बॉडीज बनी थी, आईएमएफ, यूएन और वर्ल्ड बैंक। ये क्वेश्चन बहुत बार आया कि वर्ल्ड बैंक का एक नाम और क्या है। कभी-कभी ऐसा आता है कि वर्ल्ड बैंक का कंपोनेंट क्या है, तो वो होता है IBRD, International Bank for Reconstruction and Development. तो United Nation, International Monetary Fund और वर्ल्ड बैंक तीनों एक साथ बने थे 1945 में। हेडक्वार्टर काफी इंपॉर्टेंट इन तीनों का, न्यूयॉर्क, फिर और जो बाकी दोनों आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, इनका हेडक्वार्टर है कौन सा, वॉशिंगटन। और इनके भाई करंट हेड कौन है, ये हेड अभी चेंज हुआ है यूएन का, एंटोनियो गुटेरेस बना है। ये यूरोपियन यूनियन के गवर्नर, मतलब यूरोपियन यूनियन के भी चीफ हुआ करते थे। एंड क्या कहते हैं, इससे पहले जो थे वो थे बान की मून, है ना, उसको रिप्लेस करके बना। और आईएमएफ की जो हेड है वो कौन है, वो है क्रिस्टीन लेगार्ड। और उसके बाद वर्ल्ड बैंक को अगर मैं पूछूं इसको हेड कौन है, वो है जिम यॉन किम, ठीक है। उसके बाद और इंपॉर्टेंट बॉडीज कौन कौन सी है यूएन की, वो है यूनेस्को, यूनिसेफ, एफईओ, WHO। ये सब आपको पता होना चाहिए। यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation Education Scientific and Culture Organisation. इसका पर्पस क्या है, इसका पर्पस है कि एजुकेशन को प्रमोट करना है पूरी दुनिया में। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में और इसका जो हेड है वो है इरिना बोकोवा। इनके हेड इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, पेपर में पूछे नहीं जाते, बट फिर भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। उसके बाद है UNICEF, United Nation Children's Fund, इसका एंटनी लेक हेड है। इसका डब्ल्यू एच ओ, एफ ई ओ से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं आई ए डब्ल्यू टी ओ, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्रेड में काफी सारे चेंजेस हो रहे हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, तो ये जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है और रॉबर्टो एजेवेडो इसके हेड है। इसके बाद भाई जो इंपॉर्टेंट है वो है एशियन डेवलपमेंट बैंक। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप मेजरली देखोगे, मेजरली जो हेडक्वार्टर्स है वो वेस्टर्न कंट्रीज में है, एक या दो ही बॉडीज ऐसी है जिनका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, वो इंडिया में, मतलब सॉरी एशियन कंट्रीज में है। तो जो इसका हेडक्वार्टर है वो है फिलीपींस में। फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, वहां एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर। इसलिए बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है, या फिर क्वेश्चन पूछा जाता है आईसीजे का हेडक्वार्टर कहाँ है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, मतलब जहां पे इंटरनेशनल कोर्ट केसेस लड़े जाते हैं। जैसे अभी इंडिया का केस चल रहा है पाकिस्तान के साथ कुलदीप यादव को लेके, ठीक है, कुलभूषण जाधव को लेके, तो वो जो केस है वो कहाँ पे हो रहा है, इंटरनेशनल कोर्ट में हो रहा है। तो उसका भी जो हेडक्वार्टर है वो नेदरलैंड्स में है, ठीक है। तो ये दो आपको काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। उसके बाद ये काफी इंपॉर्टेंट है न्यू डेवलपमेंट बैंक, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट के आने के बाद ये बैंक बना था। न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स में बना था। ब्रिक्स क्या है basically, BRICS is a group of companies Brazil countries Brazil, Russia, India, China and South Africa, ठीक है। तो ये ब्रिक्स यहां से सबके इनिशियल लिए गए हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई सबसे लास्ट कंट्री कौन सी थी जिसने ब्रिक्स ज्वाइन किया था, वो थी एस से। एस से मतलब साउथ अफ्रीका, बाकी चार पहले थे। तो पहले इसे ब्रिक बोला जाता था और ब्रिक्स बना ये 2014 में जब साउथ अफ्रीका ने भी इसे ज्वाइन कर लिया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है भाई? इसका हेडक्वार्टर है बच्चों शंघाई में, और इसका जो चेयरमैन है वो एक इंडियन है, केवी कामत। ये आईसीआईसी के चेयरमैन भी हुआ करते थे पहले। उसके बाद यूएनईपी और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है, एक बार आप देख लेना। तो भाई आपको ध्यान रखना है भाई, GK का जो सेक्शन है ना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट मतलब मेक और ब्रेक है, आप इतना भी पढ़ के चले जाओगे ना आपका भला हो जाएगा जीवन में, ठीक है। इसके बाद और कौन कौन सी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो यूएन ऑर्गेनाइजेशन नहीं है बट फिर भी एग्जाम में काफी ज्यादा पूछी जाती है, तो वो है ब्रिक्स, जो मैंने आपको बता ही चुका हूं कि भाई जो ब्रिक बनी थी वो बनी थी 2014 में जब साउथ अफ्रीका ने ज्वाइन करा था, उससे पहले वो ब्रिक हुआ करती थी। उसके बाद G twenty, group of twenty developing nations है, तो जी ट्वेंटी का इंडिया पार्ट है। भाई बहुत बार ये भी पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी ऐसी बॉडी है या ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका इंडिया पार्ट नहीं है। तो इंडिया जो है वो सबका पार्ट है या नहीं है, वो मैंने यहाँ पे साइड में रख दिया है इंडिया से। तो इंडिया मेजरली उन बॉडीज का पार्ट है जो डेवलपिंग है या फिर जो नहीं नहीं है, जैसे ब्रिक्स का पार्ट है, ठीक है। उसका सार्क है, सार्क इसलिए इंपॉर्टेंट है, South Asian Association for Regional Cooperation, क्योंकि लास्ट ईयर सार्क की जो मीटिंग थी वो कैंसिल हो गई थी। ये देखो लिखा हुआ है कैंसिल्ड, पाकिस्तान में होनी थी बट वहां पे क्योंकि आपको पता होगा उरी अटैक हुए थे तो उस वजह से इंडिया ने मना कर दिया था। इंडिया के साथ साथ काफी सारी और कंट्री ने इसे मना कर दिया था, तो इसलिए ये मीटिंग ही कैंसिल हो गई थी। तो इंडिया इसका पार्ट है। उसके बाद है N A M, non align movement, ये भी पीस के लिए बना था, इंडिया इसका भी पार्ट है। उसके बाद आसियान, आसियान के अगर आपको पता हो थोड़े दिन पहले मीटिंग हुई है, तो ASEAN is a group of ten countries association of South East Asian nations. तो इसका जो हेड है वो है ली लुंगमिन, और इनकी अभी जो है वो मीटिंग हुई है फिलीपींस में। अगर आपको पता हो तो फिलीपींस में सारे लोग गए भी हुए थे, वहां मिले थे, लेकिन इंडिया इसका पार्ट नहीं है, मतलब इन टेन कंट्रीज का इंडिया पार्ट नहीं है। तो पूछा जा सकता है, आपको चार ऑप्शन दे दिए कि भाई ब्रिक्स है, जी ट्वेंटी है, सार्क है और आसियान है, बताओ इंडिया इसमें से किसका पार्ट नहीं है। तो आप नॉट वाला तभी कर पाओगे जब आपको है वाले आते होंगे, तो वो है वाला ये सारे मैंने आपको लिख दिए हैं। उसके बाद काफी इंपॉर्टेंट है जी सेवन। पहले भाई जी एट होता था, group of eight most developing या most developed nation, most powerful nations का ग्रुप था ये, जिसमें जो कंट्रीज थी वो थी Canada, France, Germany, Italy, Japan, USA, UK और रशिया। लेकिन 2014 में रशिया को इस ग्रुप से हटा दिया गया, जी एट से एक कंट्री चली गई, इसलिए ये बन गया है जी सेवन। इसकी जो हेड है वो है एंजेला मर्कल, और आपको पता हो तो रशिया को इसलिए हटाया गया था क्योंकि रशिया ने इलीगल तरीके से यूक्रेन के एक कंट्री है उसका एक पार्ट को एक्वायर कर लिया था, उसका पार्ट का नाम था क्रीमिया। क्रीमिया को एक्वायर कर लिया था। तो क्योंकि देखो आपको पता है ये जो बॉडीज बनी हुई है ये सारी पीस के लिए बनी हुई है कि भाई कोई किसी के साथ लड़ाई नहीं करेगा, कोई किसी के साथ गलत नहीं करेगा। लेकिन रशिया ने क्या किया था, रशिया ने क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा नेचुरल रिसोर्सेज और डेवलपमेंट के लिए काफी अच्छा था रशिया के लिए, तो उन्होंने क्या करा, क्रीमिया रीजन को कैप्चर कर लिया और क्रीमिया रीजन को कैप्चर कर लिया, तो इस वजह से सबने उन्हें बॉयकॉट कर दिया। इसीलिए अगर आपको पता हो रशिया की जो करेंसी है वो करेंसी है रूबल, और लास्ट दो सालों में ये करेंसी 70% से ज्यादा डी वैल्यू हो चुकी है क्योंकि यहाँ पे ट्रेड नहीं हो रहा है और काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। और रशिया जो है वो एक ऑयल डेवलपमेंट इकोनॉमी है, ऑयल के प्राइसेस प्राइसेस भी काफी गिर गए हैं, तो इसलिए क्या हो रहा है, इसलिए रशिया इकोनॉमी जो है वो थोड़े डाउनफॉल में जा रही है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, मैंने आपको बता दिया। कोई डाउट होगा तो आपको पता भी है, मेरा नंबर आपके पास है। आगे अभी हम फाइनेंशियल मार्केट देख रहे हैं। फाइनेंशियल मार्केट की अगर मैं बात करूं तो फाइनेंशियल मार्केट को रेगुलेट कौन करता है, मैंने आपको बता दिया, सेबी। तो जैसे आरबीआई बैंक्स की मम्मी है, वैसे ही फाइनेंशियल मार्केट की जो मम्मी है उसका नाम क्या है, SEBI, security exchange board of India. भाई पहले क्या होता था ना, पहले क्या होता था हमारी कंट्री में एक होते थे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और एक होते थे रीजनल स्टॉक एक्सचेंज। तो बहुत सारे रीजनल स्टॉक एक्सचेंज होते थे, लेकिन लास्ट ईयर में सेबी ने क्या करा, मेजरली सारे के सारे जितने भी रीजनल स्टॉक एक्सचेंज थे सबको बंद कर दिया। उन्होंने कहा यहाँ पे कोई ट्रेडिंग नहीं होती है, नेशनल रखो। तो इंडिया में जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है वो है बीएसई और एनएसई। भाई आपको थोड़ा सा ना न्यूज़पेपर पढ़ना है या फिर अगर कोई डाउट है तो मुझसे पर्सनली पूछना है, मैं फिर भी आपको शॉर्ट में बता देता हूं कि जो भी ट्रेडिंग होती है वो ट्रेडिंग या तो बीएसई पे होती है या एनएसई पे होती है। बीएसई का फुल फॉर्म क्या है भाई, बीएसई का फुल फॉर्म है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, और एनएसई का फुल फॉर्म क्या है, एनएसई का फुल फॉर्म है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो अगर आप देखोगे इसके इंडेक्स का नाम क्या है भाई, इंडेक्स क्या होता है कि बीएसई में क्या है, बहुत सारी कंपनीज है। आपने कभी देखा होगा न्यूज़पेपर में ऐसे लिखा होता है, देखा है कभी आपने सेंसेक्स लिखा होता है और निफ्टी लिखा होता है, यहाँ पे आगे कुछ प्राइस लिखा होता है थर्टी थाउजेंड ट्वेंटी, या फिर इस पे लिखा होगा twelve thousand one two one, और यहाँ पे ऐसे एरो बना होता है कि ये बढ़ गया, ये भी बढ़ गया एट्टी नाइन पॉइंट से, ये बढ़ गया ट्वेंटी सेवन पॉइंट से, कुछ भी ऐसा डाटा दिया होता है। तो ये जो है ना ये इंडेक्सेस है। इंडेक्स क्या होता है भाई, देखो बीएसई में बहुत सारी कंपनी रजिस्टर्ड है, एनएसई में बहुत सारी कंपनी रजिस्टर्ड और ट्रेडिंग करती हैं। अगर आपने कभी गलती से फाइनेंशियल कोई न्यूज चैनल लगाया हो तो आपने देखा होगा हर सेकंड हर सेकंड भाई इनका स्टॉक का प्राइस चेंज होता है, क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई का खेल है, कोई खरीद रहा है कोई बेच रहा है। तो इतनी सारी कंपनीज को मैं ट्रैक नहीं कर सकता एक ही पॉइंट पे, इसीलिए मैंने क्या करा, मैंने एक इंडेक्स बना दिया। उस इंडेक्स का काम क्या है, वो इंडेक्स जो है पूरे के पूरे बीएसई को रिप्रेजेंट करता है। तो हर एक सेक्टर की टॉप टॉप कंपनी जो है वो यहाँ पे होती है। तो सेंसेक्स में कंपनीज कितनी है, सेंसेक्स में है थर्टी कंपनीज और निफ्टी में फिफ्टी कंपनीज। भाई आपको पता ही चल रहा होगा निफ्टी का मतलब होता है नेशनल फिफ्टी, तो वो भाई जो इंपॉर्टेंट कंपनीज है वो फिफ्टी कंपनीज है। और सेंसेक्स का फुल फॉर्म है सेंसिटिविटी इंडेक्स। भाई बड़ा सेंसिटिव होता है, छोटी सी कोई न्यूज आएगी कि भाई यूएस में जो है यूएस और नॉर्थ कोरिया की वॉर होगी तो भाई सेंसेक्स और निफ्टी गिर जाता है। क्यों? क्योंकि फाइनेंशियल मार्केट बहुत ज्यादा सेंसिटिव होता है ऐसी न्यूज के, चाहे पॉजिटिव न्यूज हो चाहे नेगेटिव न्यूज हो। पॉजिटिव न्यूज होगी तो मार्केट बढ़ जाएगा, नेगेटिव न्यूज होगी तो मार्केट गिर जाएगा। अच्छा, अब मान लो आप कहो कि भाई मुझे शेयर खरीदना है, तो आपको शेयर खरीदना है तो आपका एक अकाउंट होना चाहिए, उस अकाउंट को बोला जाता है डीमैट अकाउंट। भाई जैसे बैंक में पैसे डिपॉजिट करने के लिए आपका बैंक में एक अकाउंट होना चाहिए, वैसे ही अगर आपको शेयर ट्रेडिंग करनी है तो आपका एक अकाउंट होना चाहिए, डीमैट अकाउंट बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है डी मटेरियलाइजेशन अकाउंट। तो ये अकाउंट जो है, ये अकाउंट की हेल्प से आप शेयर में ट्रेडिंग कर सकते हो। एंड दो तरह की टर्म्स होती है, एक होता है बुल मार्केट, एक होता है बियर मार्केट। देखो इसको मैं आपको समझा देता हूँ। बुल मार्केट वो मार्केट होता है जो शेयर प्राइसेस को हमेशा इंक्रीज करता है। भाई अगर स्टॉक एक्सचेंज आपने देखा हो, जब मोदी गवर्नमेंट आई थी तो स्टॉक मार्केट काफी ज्यादा बढ़ा था, तो मैं बोल सकता हूँ बुल मार्केट लगा हुआ था। और काफी बार ऐसा होता है कि मार्केट जो है वो गिरती रहती है, गिरती रहती है, उसे कहता हूँ बियर मार्केट। अगर आप थोड़ा सा इसको लॉजिक भी देखोगे तो कभी आपने बुल को अटैक करते हुए देखा हो तो बुल जो है वो नीचे से ऊपर अटैक करता है। भाई बुल जो है वो ऐसे अटैक करता है, तो ऐसे अटैक करता है मतलब प्राइसेस नीचे से ऊपर जा रहे हैं। और जो बियर होता है आपने कभी देखा हो वो दोनों हाथ से ऐसे नीचे अटैक करता है, प्राइसेस नीचे आ रहे हैं। ऐसे आप लर्न भी कर सकते हो। तो क्वेश्चन ऐसा आता है पेपर में कि अगर कभी मार्केट में प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो उस मार्केट को क्या बोलेंगे, बुल मार्केट, बियर मार्केट या डियर मार्केट या पिग मार्केट। तो मैं आंसर टिक कर दूंगा बुल मार्केट। ठीक है, समझ में आया ये पॉइंट। उसके बाद मैंने आपको बता दिया बीएसई में थर्टी कंपनीज होती हैं, थर्टी शेयर्स होते हैं, एनएसई में फिफ्टी शेयर्स होते हैं। इसका चेयरमैन कौन है? बीएसई का चेयरमैन है सुधाकर राव और एनएसई का चेयरमैन है अशोक चावला। तो ये काफी इंपॉर्टेंट मैंने आपको फाइनेंशियल मार्केट से रिलेटेड फैक्ट्स बताए हैं। अब मैं देखता हूँ ग्लोबल लेवल पे स्टॉक एक्सचेंजेस का क्या क्या नाम है। अच्छा, आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो बीएसई है वो इंडिया का ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है और एशिया का भी, एशिया का भी ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है जो आप खुद सर्च करोगे कि भाई वर्ल्ड का, वर्ल्ड का ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है, तो वर्ल्ड का ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज आप खुद देख लेना। अच्छा, अगर मैं बोलूं दुनिया का लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज, मतलब लार्जेस्ट जहां ट्रेडिंग होती है, सबसे ज्यादा पैसा जहां पे लगता है वो है NYSE, North New York stock exchange. और ब्लू चिप कंपनी, काफी बार ना आप कभी देखना प्रीवियस के पेपर पूछा जाता है which of the following is a blue chip company. तो ब्लू चिप कंपनी वो कंपनी होती है भाई जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज होती है, जो स्टेबल होती है, जैसे रिलायंस हो गई कि भाई जो कंपनी बहुत ज्यादा डूबेगी नहीं कभी, जैसे इन्फोसिस हो गई, मारुति सुजुकी हो गई, these are the blue chip companies. ठीक है, अब मैंने आपको बता दिया भाई स्टॉक एक्सचेंज का नाम है बीएसई, इंडेक्स का नाम है सेंसेक्स, एनएसई का इंडेक्स का नाम है निफ्टी। पेपर में बहुत बार वो आपको स्टॉक एक्सचेंज का नाम देगा और आपसे बोलेगा बताओ इंडेक्स का नाम क्या है, या फिर बोलेगा कौन सी कंट्री का है। तो हम देखते हैं वो सारे। एनवाईएसई मैं आपको बता चुका हूं, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, इसके इंडेक्स का नाम है डाउ जोन, डाउ जोन्स, और है कौन सी कंट्री का, न्यूयॉर्क का। फिर है नैस्डैक, नैस्डैक की फुल फॉर्म देख लेना, बहुत बार पेपर में पूछेगा ये है कुछ ऐसे करके, national association of security dealership automated quotation. इसके जो इंडेक्स का नाम है वो नैस्डैक हंड्रेड है, ये भी न्यूयॉर्क का है।
उसका लंदन स्टॉक एक्सचेंज है, F T S C financial time stock exchange, फिर है Shenzhen stock exchange, S G I D same ही है, फिर Shanghai stock exchange S S E, फिर टोक्यो वाला काफी इंपॉर्टेंट है, टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स का नाम है निकई 225। टोक्यो आपको पता ही है जापान की कैपिटल है, तो जापान कंट्री का। फिर है यूरो नेक्स्ट, यूरो नेक्स्ट बेसिकली आपका यूरोपियन कंट्रीज के लिए है, इनके काफी सारे इंडेक्स है, ए ई एक्स है, बी ई एल है एंड सो ऑन। इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पे आऊं तो नेक्स्ट टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे पेपर में पूछा जाता है, हमेशा पूछा जाता है, वो है India rank in various indices. भाई काफी ज्यादा इंडिसेस होते हैं, इंडेक्सेस होते हैं जिसमें इंडिया की रैंक ऊपर या नीचे होती है। इसमें से जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने बोल्ड करे हुए हैं, ease of doing business and HDI. मैं आपको गारंटी ले सकता हूँ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस किसी ना किसी पेपर में आने वाला है। Reason being ease of doing business में हमारी रैंक काफी इंप्रूव हुई है पहले से और अब हम 100 पोजीशन में पहुंच गए हैं। पहले हमारी रैंक कुछ 117, 120 हुआ करती थी, बट जो रिफॉर्म्स आए हैं, डीमोनेटाइजेशन, जीएसटी और भी जो गवर्नमेंट के रिफॉर्म्स हैं, उससे बिजनेस करना ईजी हो गया है। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। वर्ल्ड्स मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड, मतलब पूरी दुनिया में अगर कोई सबसे ज्यादा ब्रांड है तो वो ब्रांड में हमारी रैंक है सेवेंथ पे है और नंबर 1 पे कौन है, यूएसए है। तो भाई अगर पेपर में क्वेश्चन आएगा या तो ऐसा आएगा कि टॉप पे कौन सी कंट्री है या फिर क्वेश्चन आएगा कि इंडिया की रैंक क्या है, तो मैंने आपके लिए दोनों लिख दी है, ठीक है। तो इतने क्रिस्प नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे भाई, कहीं नहीं मिलेंगे जहां पे एक एक चीज एक्सप्लेन भी करी हो और कहीं पे आपको एक एक चीज की डिटेल भी बताओ। तो आपको ये वीडियो को शेयर बहुत करना भाई, शेयर करना सारे दोस्तों के साथ, ताकि सबको एक अवेयरनेस मिल जाए और सब लोग जो GK को लेकर टेंशन में रह रहे हैं वो उनकी टेंशन बिल्कुल खत्म हो जाए, टू द पॉइंट, ठीक है। उसका ग्लोबल प्रोस्पेरिटी इंडेक्स है, ग्लोबल प्रोस्पेरिटी इंडेक्स जो है वो वन जीरो फोर्थ रैंक है इंडिया में। World happiness index, world happiness index ये देखता है कि भाई एक कंट्री में हैप्पी कितने हैं लोग, फूड कितना है, हेल्थ कितना है। तो वो जो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स है उसमें हमारी जो रैंक है वो है 122। नॉर्वे जो कंट्री है वहां पे ये नंबर 1 पे है, नॉर्वे इज नंबर 1। करप्ट में देखो, करप्ट कैपिटलिज्म में उसमें हमारी रैंक 9th पे है और Hong Kong is on number 1, ठीक है। फिर एफडीआई, एफडीआई मतलब होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, तो इसमें कॉन्फिडेंस कितना, मतलब बाहर की कंट्री अगर इंडिया में पैसा लगा रही है तो आर दे कॉन्फिडेंट कि भाई इस कंट्री में पैसा लगा सकते हैं, तो उसमें हमारी रैंक है 8th, नंबर 1 पे USA because it is most developed. Ease of doing business में हम लोग बेटर हो गए हैं, नंबर 1 पे है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड में बिजनेस करना सबसे आसान है। अगर मैं और इंपॉर्टेंट देखूं तो वो है ग्लोबल पीस इंडेक्स, जिसमें हमारी रैंक है 141 और दुनिया में टॉप पे है आइसलैंड, ठीक है। H D I human development index, ये जो एच डी आई है ये, ये देखता है कि भाई देखो इंडिया में किसी भी कंट्री में अगर आपको किसी कंट्री की ग्रोथ देखनी है वो दो तरह से देखनी पड़ती है। एक तो जीडीपी है जो आपको बताएगा इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी है, लेकिन भाई ऐसा तो नहीं है कि अमीर अमीर होता जा रहा है और गरीब गरीब होता जा रहा है। तो ये पता चलता है एचडीआई से, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से, कि भाई सोशल ग्रोथ कैसी हो रही है, लोग वहां पे डेवलप हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। तो हमारी जीडीपी चाहे कितनी भी अच्छी हो, लेकिन हमारी एचडीआई में रैंक बहुत अच्छी नहीं है, वन थर्टी फर्स्ट पे है हम लोग और नॉर्वे इस पे नंबर 1 पे है। तो ये इंडेक्सेस आप याद कर लेना, पक्का क्वेश्चन आने वाला है इस साल। इसके बाद अगर मैं बढ़ता हूँ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स पे, भाई अगर किसी को ये पीपीटी चाहिए भी ना, चाहिए अगर किसी को ये पीपीटी, तो भाई मुझे आपको व्हाट्सएप कर देना है, मैं आपको ये पीपीटी भेज दूंगा या मैं आपको pdf भेजूंगा नोट्स बना के, आप मुझे व्हाट्सएप कर दोगे तो मैं आपको ये भेज दूंगा, आप पढ़ लेना, ठीक है।
तो मैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की बात कर रहा था, महारत्ना, नवरत्ना और मिनी रत्ना। भाई तीन तरह के कंपनीज हैं हमारी डिवाइडेड। महारत्ना सबसे टॉप पे होती है जिनका जो प्रॉफिट है फाइव थाउजेंड करोड़ को प्लस होता है। इसका जो प्रॉफिट होता है वो होता है थाउजेंड से फाइव थाउजेंड करोड़ जो नवरत्ना कंपनीज होती हैं, और जो मिनी रत्ना होती है ये बिलो थाउजेंड करोड़ होती हैं। तो कौन कौन सी महारत्ना कंपनीज है इंडिया में, वो है कोल इंडिया, आईओसी मतलब इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, एनटीपीसी मतलब नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन, फिर है SAIL steel authority of India limited, फिर है भेल भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, फिर है GAIL gas authority of India limited, फिर है ONGC oil and natural gas corporation. इनके चेयरमैन का नाम देख लेना, सुतीर्था भट्टाचार्य, संजीव सिंह, गुरदीप सिंह, पीके सिंह, अतुल सोबती काफी इंपॉर्टेंट है, बीसी त्रिपाठी एंड शशि शंकर। ठीक है, तो ये सारी आपकी महारत्ना कंपनीज है, सात महारत्ना कंपनीज है और नाइनटीन आपकी मिनी रत्ना कंपनीज हैं। ये बात आपको क्लियर हो गई है बिल्कुल। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है कि which of the following is not a Maharatna company, आपको सातों की सातों टिप्स पे लर्न होनी चाहिए। इसके बाद बढ़ते हैं अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज। भाई दुनिया में क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज क्या होता है? क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होता है, मैं आपको समझाता हूँ क्या चीज होती है credit rating agency. Credit rating का मतलब ये होता है कि दुनिया में दुनिया में भाई अगर मैं क्रेडिट वर्दीनेस को चेक करना चाहता हूं तो वो मेरी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी चेक करती है। अब क्रेडिट वर्दीनेस क्या होता है भाई? क्रेडिट वर्दीनेस क्या होता है, मान लो मैं एक कंट्री हूं, मैं इंडिया हूं, अब मान लो मेरे सामने यूएसए और हम दोनों को पैसा चाहिए और हम दोनों गए किसी वर्ल्ड बैंक के पास या किसी बहुत बड़े बैंक के पास, तो वो कहेगा भाई मैं उसे लोन दूंगा जिसका क्रेडिट रेटिंग बढ़िया होगा। क्रेडिट रेटिंग मतलब कि जिसको आप लोन दे रहे हो वो आपका लोन TIME पे दे रहा है, इंटरेस्ट आपको TIME पे दे रहा है, तो वो जो जज करती है कि भाई इसकी क्रेडिट रेटिंग कितनी होनी चाहिए, वो जज करती है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी। ऐसी बड़ी बड़ी कंपनीज को अगर लोन चाहिए तो उनकी रेटिंग अच्छी होनी चाहिए। इसीलिए बड़ी बड़ी कंपनी जो होती है वो अपनी रेटिंग इंप्रूव करने के लिए इंप्लॉयज को खुश रखती है, डेवलपमेंट करती है, लोन लेती है तो TIME पे देती है। जैसे एक नॉर्मल इंसान को लोन देना है तो उसका सिबिल स्कोर होता है, वैसे ही आप ये समझ लो बड़ी बड़ी कंपनीज और कंट्रीज को अगर लोन लेना है तो उनकी क्रेडिट वर्दीनेस होती है, और वो क्रेडिट वर्दीनेस जो होती है उसे मैंने एक फॉर्मल नाम दिया हुआ है क्रेडिट रेटिंग, और वो रेटिंग जो डिसाइड करता है वो डिसाइड करता है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी। तो जितनी अच्छी रेटिंग होगी उतनी जल्दी लोन मिलेगा और उतने ही कम इंटरेस्ट रेट पे आपको लोन मिलेगा। भाई जितनी आपकी मार्केट में इमेज बनी होगी उतने आपको लोग जल्दी पैसा देंगे ना। आपको पता होगा कि भाई ये एक बंदा है, ये पैसा देता ही नहीं मेरा, तो आप उसे लोन दोगे ही नहीं। और कोई ऐसा है जो आपको पता है भाई ये बिल्कुल जेन्युइन है, आप उसे लोन दे दोगे और चाहे आप कम रेट पे दे दोगे, चलो आपको पता है कि भाई कंफर्म है पैसा वापस आ जाएगा। तो तीन क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है दुनिया की, Moody's, Standard and Poor and Fitch rating. बहुत बार क्वेश्चन आता है which of the following is not a credit rating agency, या फिर which of the following is not a part of big three. तो बिग थ्री जो है वो मूडीज है, एसएनपी है और फिच रेटिंग्स है। मूडी इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी रिसेंटली हम मूडी ने हमारी जो रैंकिंग है इंडिया की वो इंप्रूव करी है, ठीक है, हमारी रैंकिंग जो है वो बेटर हो गई है अब इंडिया की, तो मूडी ने हमारी बेटर करी है। तो ये आपको तीन नाम याद रखने हैं, मूडी, एसएनपी एंड फिच, इन तीनों को मिला के बोला जाता है बिग थ्री। ऐसे एक टर्म होती है ऑडिट की दुनिया में, उसे बोला जाता है बिग फोर। ये चार जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी ऑडिट फर्म्स है। उस ऑडिट फर्म्स का नाम है PwC, Price Water Coopers, KPMG, E Y, Ernst and Young and चौथी है आपकी डेलॉइट। तो ये बिग फोर कंपनीज बोली जाती है दुनिया की, जो ऑडिट कंपनीज है इस दुनिया में सबसे बड़ी, ठीक है। तो ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी जो है ये इंटरनेशनल एजेंसीज है, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई यही क्रेडिट रेटिंग एजेंसी इंडिया में अगर मैं बात करूं तो इंडिया में कौन सी है, तो इंडिया में कौन सी है ये देखो भाई, इंडिया की जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है वो है तीन, एक तो है क्रिसिल, एक है सिबिल और एक है इकरा। तो क्रिसिल जो है उसका फुल फॉर्म देखते हैं, credit rating information service of India limited. इसका जो शेयर होल्डर है मेजरली कौन है, एस एन पी इसका शेयर होल्डर है, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं इकरा का मेजर शेयर होल्डर कौन है भाई, वो है मूडी। तो आप देखो इन्हीं का पैसा लगा हुआ है, जो इंटरनेशनल है यही जो है ये इंडिया में भी अपना वर्चस्व बना रही है। और सिबिल जो है वो है क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो लिमिटेड, आपने सिबिल सुना भी होगा, लोगों को लोन लेने से पहले सिबिल स्कोर देना पड़ता है, 700 से ऊपर अगर आपका सिबिल स्कोर होता है तो you are considered very good, ठीक है। इनका मैं अगर चेयरमैन की बात करूं तो रूपा कड़वा इसकी क्रिसिल की है और मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो सतीश पिल्लई है, किसका, सिबिल का। और इकरा का जो सीईओ है वो कौन है, वो है नरेश टक्कर, ठीक है। तो ये क्रेडिट रेटिंग एजेंसी की इंफॉर्मेशन है। इकोनॉमिक्स की अगर मैं बात करूं तो ये मैं सब आपसे डिस्कस कर चुका हूं पहले ही फर्स्ट स्लाइड में कि कौन सा कौन है। इसके बाद अगर हम देखें तो इसके बाद है mergers and acquisitions. Mergers and acquisition जो मेजर मेजर हुए हैं वो कौन से मर्जर एंड एक्विजिशन हुए हैं, AT&T ने खरीदा है TIME वार्नर को, सबसे ज्यादा है याहू। याहू अगर आपको कंपनी पता हो, याहू कंपनी बिक चुकी है, वेरोजॉन ने उसे खरीद लिया है। उसके बाद एयरसेल है, एयरसेल को रिलायंस ने खरीद लिया है। आपको पता हो तो भाई आइडिया और आपका वोडाफोन का भी जॉइंट वेंचर हो चुका है। जी एंटरटेनमेंट को सोनी पिक्चर्स ने खरीद लिया है। उसके बाद अगर आप देखोगे कि आपकी कंपनी है फोर्टिस, फोर्टिस को आईटीसी ने खरीद लिया है। जबोंग आपको पता होगा, आपकी इंडियन कंपनी है जो कपड़ों में डील करती है, उसको फ्लिपकार्ट ने खरीद लिया है। फ्लिपकार्ट ने मिंत्रा को भी खरीद रखा है। उसका लेफार्जे है, उसको निरमा ने खरीदा है। तो इस तरह से काफी इंपॉर्टेंट मर्जर्स हैं जो लास्ट ईयर हुए हैं। AT&T, Verizon, Rossnet, Reliance Communication, Sony Picture, Unilever, Nokia, Wipro, Google, Dell, ITC, Flipkart, Nirma, Qualcomm, Samsung, HDFC, इनको ये कंपनी खरीद लिया है। और क्या प्राइस में खरीदा है, ये प्राइसेस के लिखे हुए हैं। अगर आपको कुछ और भी पता करने हैं तो जैसे फेसबुक आपको पता ही होगा, फेसबुक ने व्हाट्सएप खरीद रखा है, फेसबुक ने इंस्टाग्राम भी खरीद रखा है। तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो भाई थोड़ा सा ना न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ोगे तो आपकी GK काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी और आपको एक एक चीज़ के बारे में बिल्कुल टू द पॉइंट पता होगा कि भाई हाँ ये है जो पेपर में आएगा ही आएगा और यही मुझे पढ़ना है, ठीक है। तो ये जो मैंने मैंने आपसे सारी की सारी बिजनेस अवेयर्स और बिजनेस कंटेंट आपसे डिस्कस कर लिया है। अगर आपको कोई भी डाउट है भाई, आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो इस वीडियो से रिलेटेड, तो double nine five eight nine three double seven मेरा नंबर है, आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को शेयर करना है, और भी कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ लो GK से रिलेटेड, pdf चाहिए, पीपीटी चाहिए तो भी आप मुझे व्हाट्सएप कर दो, मैं आपको भेज दूंगा। इस वीडियो को शेयर करो, इसे दो तीन बार देखना है वीडियो को ताकि आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो जाए and you are up to date कि भाई पेपर में यही आना है। जब आपको ये पता होगा कि इसमें से आना है तो ये आपका सारा का सारा कंटेंट कवर कर देगा। इसके अलावा और भी कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स है जो मैं आपसे शेयर करता रहूंगा TIME टू TIME, बट ये मैंने आज क्रक्स आपके साथ सारा शेयर कर लिया है। तो all the very best for your GK section भाई, अच्छे से करना है।
स्कोर को मैक्सिमाइज करना है। और जो इंपॉर्टेंट वीडियोस है Quant की वगैरह वो सब मैंने अपलोड कर रखी है। I hope you learn something today. Thank you so much. कोई फीडबैक देना चाहते हो तो भी आप मुझे फीडबैक यहाँ पे दे सकते हो। Bye, take care.